मित्रों, अक्टूबर के महीने में आप लोगों के जीवन में यह तीन बड़ी घटनाएं घटित होने वाली हैं। मनुष्य के जीवन में दुख और सुख आती जाती रहती हैं। मनुष्य को कभी बहुत सारे सुखों की प्राप्ति होती है तो कभी कई सारे दुखों और तकलीफों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में अक्टूबर के महीने में आप लोगों के जीवन में यह तीन बड़ी घटनाएं घटित होने वाली हैं। मित्रों, आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तभी इस वीडियो को पूरा देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली सारी की सारी बातें गुप्त और रहस्यमयी रहेगी, जो सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए, क्योंकि अक्टूबर का महीना आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाने वाला है। इस महीने ग्रहों की कुछ ऐसी स्थितियां बनेंगी जो आपके जीवन में धन दौलत, ऐशो आराम, धन संपदा की प्राप्ति करवाएंगी। परिवार वाले, घर वाले और समाज वाले आपकी इज्जत करने वाले हैं। इसी के साथ इस वीडियो में हम आपको अक्टूबर महीने के महाराशिफल के बारे में बताने वाले हैं। आपको बताएंगे आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा, धन की स्थितियां कैसी रहेंगी, व्यापार की स्थितियां कैसी रहेंगी और अक्टूबर महीने का वो कौन सी तारीख है जो आपके लिए सबसे शुभ और सबसे लकी रहेगा। कौन से क्षेत्रों में कार्य करते समय आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत रहेगी। मित्रों, आपको बताएंगे व्यापार, करियर, उनसे जुड़े बहुत सारे ऐसे पहलुओं के बारे में जो कि आपके आने वाले दिनों को बेहतर बनाने में काफ़ी लाभकारी साबित होंगे। मित्रों, उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, अक्टूबर का महीना यह आपकी किस्मत आपका साथ देने वाली है, आपकी किस्मत आपका साथ देने वाली है, जिसकी वजह से जटिल से जटिल समस्याओं का समाधान भी इस महीने आपको मिलेगा। परियोजनाएं जो रुकी हुई थी, जो प्रोजेक्ट रुके हुए थे, वो भी अब गति पकड़ने वाले हैं। कार्यक्षेत्र में काफ़ी तरक्की और काफ़ी उन्नति होने वाली है। एक लंबे समय से प्रतीक्षित यात्रा भी सफल होगी। अगर आप बहुत ही लंबे समय से किसी टूर पर जाने का प्लान बना रहे थे, वह इस महीने सफल होने वाली है। व्यवसायिक रूप से आपके लिए समय काफ़ी उन्नतिदायक रहने वाला है, शुभ रहने वाला है। व्यवसायिक रूप से भी यह महीना आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगा। व्यवसायी अपने व्यवसायिक क्षेत्र में ख्याति प्राप्त कर सकते हैं। व्यापार व्यवसाय विस्तार करने के लिए यह महीना बेहद ही उपयोगी और काफ़ी लाभकारी रहेगा।
आर्थिक रूप से देखा जाए तो यह महीना आपके लिए और आपके परिवार की आर्थिक स्थितियों में बदलाव के लिए बहुत अच्छी उम्मीदें लेकर आने वाला है। मित्रों, वित्तीय और संपत्ति से संबंधित मामलों में आपको किसी बड़े और बेहतरीन व्यक्ति से सलाह भी प्राप्त होने वाला है। इस महीने प्रेम आपके जीवन में एक नया उम्मीद जगा सकता है और किसी पुराने प्रिय मित्र से मुलाकात कर पाने में आप सफल रहोगे। परंतु इस महीने कुछ चीज़ों का विशेष ध्यान रखना आपके लिए जरूरी साबित होगा। इस महीने आपको अपने अप्रत्याशित जो खर्चे हैं वो आपको कंट्रोल करने होंगे। बेफिजूल के खर्चे आपको कंट्रोल करने होंगे, नहीं तो ये खर्चे आपके जीवन में परेशानी उत्पन्न कर सकते हैं या फिर आपको आर्थिक तंगियों का सामना भी करवा सकते हैं। इसलिए जिस अनुसार से आपको आपकी सैलरी मिलती है, जिस अनुसार से आपकी कमाई है, उसी अनुसार से आपको खर्च करने की भी विशेष सलाह दी जाती है। इस महीने आपको आपके व्यवसायिक रिश्तों को सुधारने का मौका मिलेगा। इस मौके को आप जाने न दें। जिन प्रतिरोधी, जिन लोगों से व्यवसायिक टर्म में आपके संबंध अच्छे नहीं थे, उन संबंधों को भी बेहतरीन करने के लिए यह समय काफ़ी उचित रहने वाला है। आपको इस महीने कोई शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी, जिससे आपको लाभ ही लाभ प्राप्त होने वाला है। मित्रों, नए कारोबार को करने के लिए, नए व्यवसाय व्यापार इत्यादि करने के लिए आपके लिए यह समय बेहद ही उपयोगी रहेगा। जटिल समस्याओं का समाधान भी आपको इस महीने स्वतः ही प्राप्त होने वाला है। व्यवसायिक रूप से यह महीना काफी अच्छा रहेगा। नौकरी पेशे वाले जातकों को कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। यह शुभ समाचार आपको आपके जीवन में नौकरी, व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ में आपको एक नया उम्मीद जगाने वाला है, नई अपॉर्चुनिटी आपको दिलवाने वाला है। आप अपने विचारों को दूसरों के समक्ष सकारात्मक रूप से प्रस्तुत कर पाने में सफल होगे। सकारात्मक रूप से दूसरों को अपने विचारों को समझाने में, अपने आप को समझाने में काफ़ी सफल रहोगे। परीक्षा या प्रतियोगिता के माध्यम से नौकरी की तलाश करने वालों को या फिर खुद का अपना व्यवसाय शुरू करने के जो इच्छुक लोग हैं, उन लोगों के लिए अपने प्रयासों को सफलता प्राप्त करने के लिए यह महीना उपयोगी रहेगा। आपको आपके जीवन में वह मंजिल प्राप्त होगा जिसके लिए आप काफ़ी लंबे समय से इंतजार में थे या कतार में थे। वह इंतजार आपको आपके लक्ष्य तक ले जाएगा और कार्यक्षेत्र में काफ़ी बड़ा सुधार होगा। आपकी आर्थिक स्थितियां और निजी जीवन भी सुधरने वाली हैं। मित्रों, बेरोजगारों को रोजगार की प्राप्ति इस महीने होने वाला है। वहीं आप अपने खुद के व्यवसाय व्यापार का भी विस्तार करने के लिए योजनाओं को बना सकोगे। आप अपने समर्पण और कड़ी मेहनत से दूसरों से आगे रहोगे और यही मेहनत और यही कड़ी समर्पण आपको आपके जीवन में बड़ा उम्मीद जगाने वाला है। पारिवारिक जीवन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सामंजस्यपूर्ण रहेगा। पारिवारिक स्थितियां भी काफ़ी अच्छी होंगी। परिवार के जिन लोगों के साथ मतभेद चल रहे थे वो मतभेद भी अवश्य ही दूर होने वाला है। मित्रों, यह महीना आपके लिए बहुत ही उत्साहजनक रहेगा और आपको आपके कार्यक्षेत्र में थोड़ी सी बाधाएं और कार्य में देरी का सामना करना पड़ सकता है, परंतु पारिवारिक सहयोग और आर्थिक रूप से आप इन सभी कठिनाइयों को और बाधाओं को दूर करके जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाने में बेहतरीन साहसिक कदम उठाने वाले हैं। मित्रों, आपको इस महीने मौसम जैसी बीमारियां, बदलते हुए मौसम के कारण जो बीमारियां होती हैं उन बीमारियों से आपको सतर्क रहना होगा। अपने स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही करने से बचने का प्रयास करना होगा, क्योंकि बदलता हुआ मौसम आपकी लापरवाही की वजह से आपको मुश्किलों में डाल सकता है। इसलिए आपको आपके स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना होगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आगे की जानकारियाँ जो भी बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही गुप्त और काफ़ी रहस्यमयी रहेगी। इसलिए आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तभी आगे की जानकारियों को जानें, समझें और इन जानकारियों को आप किसी के साथ भी साझा न करें। इसे आप अपने जीवन में सही तरीके से यूज करने की अवश्य कोशिश करें। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा के साथ साथ धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा आपको इस महीने प्राप्त होने वाली है, जिसकी वजह से आपको एक ऐसे मनुष्य का सहयोग मिलेगा जो आपको सही दिशा दिखाने वाला है, सही कार्यक्षेत्र में आपको योगदान करने में आपकी सहायता करेगा, कठिन परिस्थितियों में डटकर सामना कर पाने में वो व्यक्ति आपका सहयोगकारी रहेगा। यह व्यक्ति आपके घर, परिवार, पड़ोसी या रिश्तेदारों में से कोई हो सकता है या कोई मित्र हो सकता है जो आपके सभी कार्य में आपका सहयोग करेगा। आपको आपकी जो राह भटकी हुई है उस राह से आपको सही राह पर ले जाने में आपका सहयोग करेगा। आपको परिवार के सदस्यों का पूरा सहयोग और स्नेह की प्राप्ति होने वाली है। प्रेम संबंध भी यथावत रहेंगे और आप अपने जीवन शैली में कुछ छोटे छोटे बदलावों को करके आप अधिक से अधिक सफलता को प्राप्त कर सकोगे, सकारात्मक महसूस करने वाले हैं। व्यावसायिक रूप से आप प्रगति करेंगे, उन्नति करेंगे, प्रयत्नशील रहेंगे। आप अपने कार्यों के लिए कार्यस्थल पर बहुत ही प्रशंसा के पात्र बने रहेंगे, क्योंकि आप अपने कार्य को कुछ इस तरीके से करोगे जिससे कि सब लोग आपके मुरीद बनेंगे, सब लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, सब लोग आपके कार्य करने की जो विशेषता है उसके बारे में आपकी बड़ाई करने वाले हैं। आप में से कुछ लोग नए संबंध, नए साझेदारी या नए कार्यक्षेत्र में प्रवेश कर सकते हैं, जो आप लोगों को सफलता दिलवाने में सफल रहेंगे। कार्यक्षेत्र में भी काफी उन्नति होने वाली है। प्रतिद्वंद्वी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। जो लोग आपके दुश्मन, जो लोग आपके प्रतिरोधी हैं, जो लोग आपके कंपटीटर हैं, उन लोगों से भी आपको कोई खतरा इस महीने नहीं दिख रहा है। वो लोग आपके साथ गहरा संबंध बनाएंगे, उन लोगों के साथ आपके संबंध भी पहले से काफी बेहतर होता हुआ दिख रहा है। स्थिर आय, आपकी आमदनी स्थिर रहेगी, जहां तक कि आपकी आमदनी बढ़ने ही वाली है और इससे आपको बेहतर स्थितियां मिलेंगी जिससे आप प्रोत्साहित रहोगे। भूमि से संबंधित किसी सौदे को अंतिम रूप दिया जा सकता है। अगर आप भूमि की खरीद करना चाहते हैं, जमीन की खरीदारी करना चाहते हैं या जमीन की बिक्री करना चाहते हैं, इन दोनों कार्य के लिए यह महीना अत्यंत शुभ रहेगा, अत्यंत लाभकारी रहेगा। तो मित्रों, इन दोनों के लिए आप अपने आप को सहज महसूस करके जो भी आपको ठीक लगे वो कर सकोगे।
वहीं यदि आपकी विवाह योग्य आयु है तो विवाह संबंध तय हो सकता है। विवाह के मार्ग में आ रही आपकी सभी बाधाएं दूर होंगी। विवाह का मार्ग प्रशस्त होगा और विवाह आपका जल्दी ही तय होने वाला है। पारिवारिक जीवन भी आपका शुभ रहेगा। बच्चे भी बहुत ज़्यादा शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा अच्छा उन्नति करने वाले हैं। जिन लोगों का विवाह हो चुका है उन लोगों को जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होने वाला है। लेकिन स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि आप छोटी मोटी बीमारियों का सामना कर सकते हैं और आपको आपके जीवन में सावधानी से अपने बीमारियों का डट कर सामना और सही उपचार सही समय पर करना चाहिए। यात्रा बेहद ही फायदेमंद रहेगी। अगर आप किसी लंबी यात्रा, लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का प्रोग्राम बना रहे थे तो उन यात्राओं को करना इस महीने बेहद ही शुभ रहेगा। रचनात्मक लोगों के साथ आज आपका आने वाला समय बेहद ही अच्छा रहने वाला है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा के साथ साथ धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा भी प्राप्त होगी, जिससे आप अद्भुत और बहुत ही बेहतरीन कार्य करने वाले हैं। वहीं भगवान श्री शनिदेव जी की कृपा से भी आप किसी नई परियोजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं, जो आपको वित्तीय लाभ की प्राप्ति करवाने का प्रबल संकेत दिखा रहा है। मित्रों, आप अपने शौक शोहरत को विकसित कर सकोगे। अपने शौक को पूरा करने के लिए भी यह समय काफी ज्यादा शुभ रहने वाला है। भविष्य में यह आपके लिए अत्यंत ही लाभदायक और काफी सुंदर साबित होगा। परिवार में कोई शुभ कार्य संपन्न होने वाला है, जिससे आपको बड़ी प्रसन्नता मिलेगी। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।